नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की एक्टिहिल्दी टेबलेट का उप्योग किन कंदीशन्स में किया जाता है Actihil D-Tablet को कैसे लेना चाहिए और Actihil D-Tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Actihil D-Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Actihil D-Tablet का उपयोग शरीर में दर्ध होने पर और सूजन को कम करने के लिए Actihil D-Tablet का उपयोग किया जाता है यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़े से सूजन आ गई है तो Actihil D-Tablet दर्ध के साथ साथ सूजन को भी कम करती है और कोई चोट लगने पर घाव को जल्दी ठीक करने में मदद करती है Actihil D tablet का उप्योग शरीर की मासपेशियों में दर्ध होने पर, शरीर की हड्डियों वर शरीर के जोडों में दर्ध होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर में दर्ध होने पर, कान में दर्ध होने पर और गले में दर्ध होने पर आधी कंडिशन्स में Actihil D tablet का उप्योग क कोई surgery होने के बाद या कोई accident होने के बाद घाव को जल्दी ठीक करने के लिए और सूजन को कम करने के लिए भी Dr. Actihil D tablet को लेने की सला दे सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में एक्टिहिल डी टैबलेट की वज़ा से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में एक्टिहिल डी टैबलेट की वज़ा से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे बदहजमी होना, पेट में दर्ध होना, पेट में जलन होना, कब्ज होना, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, त्वचा पर खुजली होना, त्वचा पर रैशेस होना, भूख कम होना, दस्त होना और लिवर इंजाइन बढ़ सकते हैं. ज्यादा लंबे समय तक या ज्यादा डोज में Actihil D tablet को लेने से किड्मी वर लिवर डैमेज हो सकती हैं और शरीर में खून की कमी हो सकती हैं एलर्जिक रियेक्शन किसी को भी और किसी भी दवा से हो सकता है यदि आपको Actihil D tablet को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मुह गले, होटो या तवचा पर सूजन, वचा पर खुजली, वचा पर रैशिस या Actihil D tablet को लेने के बाद एकदम से बुखार होता है तो आपको तुरंथ ही डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए क्योंकि ये लक्षन एलर्जिक रियेक्शन के हो सकते हैं और एलर्जिक रियेक्शन होने पर तुरंथ मेडिकल ट्रीटमेंट की आवशकता होती है अब हम डिसकस करेंगे कि Actihil D tablet को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है Actihil D tablet को खाना खाने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है आम तौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डौक्तर Actihil D tablet को दिन में दो से लेकर तीन बार लेने की सलाह देते हैं कुछ व्यक्तियों को डौक्तर केवल दर्ध होने पर ही Actihil D tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं Actihil D tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती हैं इसलिए आपको Actihil D tablet को आपके डौक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की Actihil D tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए पेट में अलसर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किड्नी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर Actihil D tablet को लेना recommended नहीं होता है इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना Actihil D tablet को नहीं लेना चाहिए Actihil D tablet के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Actihil D tablet का सेवन करना recommended नहीं है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Actihil D tablet को डॉक्तर की सला के बिना नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Actihil D tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं